तो आज के इस विशेष सत्र में हम लोग मंदिर स्थापत्य कला के दो प्रमुख जो शैली है, एक तो द्रविड़ शैली और दूसरा वेसर शैली का तुलनात्मक अध्ययन करने का प्रयास करेंगे। और इसमें जो हमारा मेन फोकस होगा कि दोनों के बीच अंतर क्या है, डिफरेंसेस क्या है। अगर हम द्रविड़ शैली की बात करें और वेसर शैली के मंदिरों की बात करें तो इनके बीच का डिफरेंसेस आपको ध्यान में रखना है, राइट। आप देखिए कि एक तरफ से यहाँ पर हमने लगा रखा है सोमनाथपुरम का केशव टेम्पल है, और ये सोमनाथपुरम का केशव टेम्पल जो है ये होयसल राजाओं के काल में ये डेवलप किया गया है। हमने पहले भी चर्चा किया है कि होयसल जो शासक हैं उनके काल में ही जाकर के वेसर शैली का जो मंदिर है वो अपने उत्कृष्ट स्वरूप को ग्रहण करता है। और इस साइड जो लगा हुआ है ये टेम्पल, यह टेम्पल जो है तंजावुर का बृहदेश्वर मंदिर है और यह टेम्पल जो है द्रविड़ शैली का क्लासिकल एग्जाम्पल है और यह टेम्पल जो है वेसर शैली का क्लासिकल एग्जाम्पल है। तो इन दोनों मंदिरों में क्या प्रमुख अंतर है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। देखिए, एक महत्वपूर्ण चीज यहाँ पर ध्यान में रखिए कि जब हम मंदिर स्थापत्य कला की बात करते हैं तो मंदिर स्थापत्य कला के अंतर्गत कई महत्वपूर्ण विशेषताओं को हमने आपके साथ शेयर किया है और उसमें हम लोग एक तो हॉरिजॉन्टल बात करते हैं और दूसरा वर्टिकल बात करते हैं, राइट। जब हमने द्रविड़ स्थापत्य कला शैली का डिस्कशन किया तो उस डिस्कशन के अंतर्गत हमने कहा कि द्रविड़ मंदिर जो है, इन मंदिरों का निर्माण एक विशाल बाउंड्री में किया जाता है, चार दीवारी में किया जाता है। आप देखिए ये बाउंड्री यहाँ दिख रहा है आपको, है ना, ये बाउंड्री दिख रहा है। लेकिन होयसल जो मंदिर है उसमें उस तरह के विशाल बाउंड्री की आवश्यकता नहीं है, उसमें उस तरह की चीजें आपको दिखाई नहीं दे रही है। तो एक तो ये बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। दूसरा चीज आप देखिएगा कि जो द्रविड़ मंदिर स्थापत्य कला शैली की एक खास विशेषता क्या है, उनका गोपुरम है ना। गोपुरम क्या होता है कि गेटवे होता है, यानी जैसे ही आप बाउंड्री से प्रवेश करेंगे तो गोपुरम, ये जो गेट है, गेटवे पर बहुत आकर्षक जो है और डेकोरेटेड जो संरचना का निर्माण किया गया है उसको हम लोग गोपुरम कहते हैं। ये एक तरह से भव्य गेटवे है और गेटवे के ऊपर जो है आप देखिए कि किस तरह के नक्काशी किए गए हैं।
अलग से हमें वेसर शैली के मंदिरों में इस तरह की गोपुरम दिखाई नहीं देता है। ध्यान ही रखना है कि जो बहुत भव्य हो, इसकी स्ट्रक्चर जो है साथ ही में मंदिर के साथ ही आपको यहाँ दिखाई दे रही है। अलग से पूरे मंदिर का जो गर्भगृह है उससे भी आकर्षक यहाँ पर गोपुरम दिखाई दे रहा। यह चीज जो है वेसर शैली के मंदिरों में नहीं दिखाई देती है। तीसरा इंपॉर्टेंट चीज आपको ध्यान क्या रखना है कि गर्भगृह है ना, देखिए गर्भगृह बहुत इंपॉर्टेंट है और <clears throat> हमने पहले भी डिस्कस किया है कि किसी भी मंदिर स्थापत्य कला शैली को जब आप पढ़ेंगे तो उसमें उसका गर्भगृह बहुत महत्वपूर्ण होता है। जो द्रविड़ स्थापत्य कला शैली का गर्भगृह है ये आयताकार होता है, राइट। और जो वेसर शैली के जो मंदिर हैं ये मंदिर तारांकित आकार का है, यानी स्टार शेप्ड है, है ना। यहाँ स्टार शेप्ड जो है एक तरह से गर्भगृह होता है। दूसरा कि यहाँ पर आप देखिए कि गर्भगृह जो है जनरली इसकी संख्या जो है एक है, एक ही गर्भगृह होती है जहां पर मुख्य देवता की मूर्तियां स्थापित की जाती है। लेकिन अगर आप ये देखें वेसर शैली में जो गर्भगृह है यहाँ पर होयसल काल में दो गर्भगृह का निर्माण किया जाने लगा, यानी दो गर्भगृह बना करके और उसमें दो प्रमुख देवता को बराबर वेटेज देने की बात की गई। यहाँ पर जो आप देखेंगे कि ये गर्भगृह के ऊपर शिखर एक के ऊपर, ये दूसरे के ऊपर शिखर है, तो यहाँ से एक तरह से दो गर्भगृह यानी गर्भगृह का जो आकार है और दूसरा कि उसकी नंबर में भी एक अंतर आपको दिखाई देता है जो कि बहुत महत्वपूर्ण है अगर आप यहाँ पर देखने का प्रयास करें। तीसरा जो इम्पोर्टेंट अंतर आप देखें कि गर्भगृह के जो ऊपर भाग में जो बनता है इस ऊपर भाग को शिखर के रूप में जानते हैं, लेकिन द्रविड़ स्थापत्य कला शैली में ये जो शिखर है जिसको विमान बोलते हैं, तो ये विमान क्या है, पिरामिडाकार है, राइट, यानी पिरामिड के आकार का है। आप यहाँ देखिए ये विमान, और ये विमान क्या है कि बहुत ऊंचा है। जैसे हमने कहा कि बृहदेश्वर का जो मंदिर है उसमें 250 फीट ऊंचा जो है विमान है, शिखर है। लेकिन अगर आप ये वेसर शैली के मंदिरों को देखें तो ये जो इस पे शिखर है, ये शिखर एक तरह से क्या है, गोलाकार है, है ना। जैसा कि आप नागर में देखेंगे तो वक्राकार है, और या फिर किसी किसी में समतल भी होता है। तो लेकिन यहाँ पर ये बात ध्यान में रखना है कि इसकी ऊंचाई जो है एक तरह से कम है, राइट। दूसरा कि यहाँ पर आप देखिएगा कि जो द्रविड़ मंदिर स्थापत्य कला है तो इसमें हम यहाँ से एंट्री करते हैं, अर्धमंडप, भोग मंडप, नट मंडप, ये जो उसकी संरचनाएं हैं ये लगभग प्लेन होती है। जबकि यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो संरचनाएं हैं, जबकि दो यहाँ गर्भगृह है, दोनों के ऊपर शिखर है, तो उसमें भी आपको अंतर दिखाई देगा। इसके अलावा जो आप देखें कि शिखर के ऊपर जो है यहाँ पर आमलक और कलश, यहाँ पर भी आमलक और कलश है, लेकिन उसकी आकृतियों में भी अंतर है। इसके बाद शिखर के संदर्भ में एक और चीज जो सबसे महत्वपूर्ण अंतर है, उस अंतर को यहाँ अगर आप ध्यान से देंगे या देखेंगे या कभी भी आपको होयसल मंदिरों में जाने का मौका मिले तो होयसल जो मंदिर हैं, यानी जो वेसर शैली के मंदिर हैं, इसमें अलंकरण की प्रधानता है, यानी यहाँ पर डेकोरेशन है। और ध्यान ये बात इस बात का रखना है कि जो डेकोरेशन है, यहाँ पर जो डेकोरेशन है और वहाँ पर जो डेकोरेशन है उसमें अंतर है। यहाँ का डेकोरेशन जो है उस डेक-, डेकोरेशन में पत्थर जो है कि छोटी-छोटी मूर्तियां बनी हुई है, और ये छोटी-छोटी मूर्तियां जो हैं ये धार्मिक और लौकिक दोनों ही, धार्मिक जो मूर्तियां जो बनी हुई है, पूरी रामायण महाभारत की जो कथानक है वो मूर्तियों के रूप में यहाँ पर उकेरे गए हैं। बहुत डिफिकल्ट ये काम है और ये आर्ट जो है ये शायद ही दुनिया में इस तरह के आर्ट मिलते हैं, क्योंकि आप वहाँ जाएंगे तो आप एकदम मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। इन मंदिरों को देख करके मंत्रमुग्ध आप हो जाएंगे कि इन मंदिरों में हजारों की संख्या में छोटी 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 मूर्तियां बनी हुई है। यहाँ मूर्तियां नहीं बनाई गई है डेकोरेशन के रूप में। इसके अलावा आप देखिए कि जो यहाँ जो मंदिर है, इस मंदिर में यहाँ पर बालकोनी आपको दिखाई देगी। यहाँ पर बालकोनी का निर्माण किया गया है, जो कि हमें यहाँ पर बालकोनी नहीं है, राइट। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर देखें कि अगर आंतरिक भाग की मैं बात कर रहा हूँ कि गर्भगृह में अगर आप द्रविड़ मंदिर स्थापत्य कला शैली के अंतर्गत प्रवेश करते हैं तो प्रवेश आप करेंगे तो गर्भगृह के बाहर का जो दीवार है उसमें भयंकर द्वारपालों का आकृतियों का निर्माण किया गया है, राइट।
लेकिन यहाँ पर ये भयंकर द्वारपालों की आकृतियों का निर्माण नहीं किया गया है, ठीक है। यहाँ पर फिर जो है छोटी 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 पत्थर की मूर्तियां आपको गर्भगृह के बाहर दिखाई देगी, जो किसी ऐतिहासिक, जो किसी पौराणिक, जो किसी धार्मिक या लौकिक जो एक्टिविटी है उसको अभिव्यक्त करने का काम करती है। जबकि यहाँ पर द्वारपालों की आकृतियों का निर्माण किया गया है। और इसके बाद अगर बात करें कि इनके स्तंभ, ठीक है, मंदिर के भीतर जो स्तंभ हैं और इनके जो स्तंभ हैं इसमें काफी अंतर है, क्योंकि इनके स्तंभ जो हैं ये भी हाईली डेकोरेटेड हैं, जबकि यहाँ डेकोरेशन कम है। यहाँ सिंह के पीठ पर एक तरह से स्तंभों को स्थापित किया गया है, यहाँ पर इस तरह की चीजें नहीं दिखाई देती है। यहाँ पर सबसे बड़ी विशेषता क्या है कि मंदिर के एक एक अंग प्रत्यंग में छोटी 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 मूर्तियां उत्कीर्ण की गई है। लाखों की संख्या में यहाँ पर मूर्तियां इन मंदिरों में आपको दिखाई देती है, जबकि यहाँ पर काफी कम दिखाई देती है। हालांकि दोनों ही मंदिर में ढकी हुई प्रदक्षिणा पथ आपको दिखाई देगी। दोनों ही मंदिरों का निर्माण पत्थरों से किया गया है, लेकिन पत्थरों का यहाँ पर जुड़ाव जो किया गया है वो इंटरलॉकिंग टेक्निक से किया गया है, यानी किसी तरह के मटेरियल का यूज नहीं किया गया है। इसके साथ साथ आप देखिए कि मंदिर का निर्माण चबूतरे पर किया गया है, तो यहाँ चबूतरा जो है, खास करके ये चबूतरा जो है इसका हाइट कम है, जबकि यहाँ पर आप देखेंगे कि उससे चबूतरा की हाइट यहाँ पर अधिक है। और इस तरह से आप देखते हैं तो वेसर शैली और नागर शैली का जो मंदिर है उन मंदिरों में मूलभूत अंतर है।